फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश शासन में स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत एक और वैकेंसी इसमें आप रिलीज यहाँ पे कर दी गई। सबसे पहले आप लोग यहाँ पे पढ़ें, लिखा है GMC Bhopal. तो दोस्तों गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज भोपाल या फिर हम लोग कहें भोपाल जिले का जो सरकारी मेडिकल कॉलेज है, इनके द्वारा ये नोटिफिकेशन यहाँ पे आ चुका है। और देखिए लेटेस्ट जानकारी है 20 मई 2023 को ये जानकारी ऑफिशियली आपको वेबसाइट पे भी दे दी गई। वेरियस अलग अलग पोस्ट इसमें आप पे शामिल की जा रही। इसमें ग्रेजुएशन, डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कोर्स कैंडिडेट्स इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। मेल कैंडिडेट्स भी अप्लाई करें और फीमेल कैंडिडेट्स भी इसमें आप अप्लाई कर सकती हैं। और ये All india vacancy है, आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से ऑल इंडिया कैंडिडेट्स इस वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे। इसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना होगा। एप्लीकेशन फॉर्म के साथ आपको डॉक्यूमेंट्स भी आपको यहाँ पे सेंड करने होंगे। तो एप्लीकेशन फॉर्म आपको कहाँ मिलेगा और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स इसमें आपको यहाँ पे सेंड करने हैं और एप्लीकेशन फॉर्म और डॉक्यूमेंट्स कौन से पते पर आपको भेजने हैं, आवेदन करने की लास्ट डेट क्या रहेगी, क्वालिफिकेशन, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें और मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की जानकारी आगे भी पाते रहें। इसी वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें, मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो सबसे पहले बताना चाहता हूँ, ये जो वैकेंसी है GMC Bhopal, सरकारी मेडिकल कॉलेज भोपाल के अंतर्गत यहाँ पर आएगी। ICMR का ये प्रोजेक्ट है और वेरियस अलग अलग पोस्ट इसमें यहाँ पर रहेंगी और अलग अलग जो साइट्स हैं विदिशा, अशोकनगर, तो इनमें जो है यहाँ पे जो है ये प्रोजेक्ट के तहत आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलने वाली है। बात करते हैं देखिए इसमें कितने तरीके की पोस्ट है। तो देखिए इस नोटिफिकेशन में करीब करीब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 6 अलग अलग तरीके की पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल यहाँ पे कर ली गई। कौन कौन सी इसमें 6 पोस्ट हैं और क्वालिफिकेशन इसमें क्या क्या आपको चाहिए, सैलरी पैकेज, ये सारी जानकारी आप लोग इसमें यहाँ पे देख लें। तो देखिए सबसे पहले नंबर पे यहाँ पे लिखा है कंसल्टेंट। तो कंसल्टेंट के यहाँ पे करीब करीब यहाँ पे देखिए 5 पद यहाँ पे रहेंगे। अनरिजर्व में 3 है, OBC में 1 है, SC में 1 है और इसमें जो है MSc और BTech, MTech, MBA, MBBS ये सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं और रिटायर्ड जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं ये भी इसमें अप्लाई कर पाएंगे। 70,000 रुपीज़ सैलरी है और 70 ईयर ही जो है इसमें एज रखी गई। इसके बाद सेकंड नंबर पे जो पोस्ट है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, लिखा है साइंटिस्ट बी, नॉन मेडिकल की ये पोस्ट है। OBC में सिर्फ एक ही पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। First class master degree life science में आप लोगों से मांगी जा रही। 2 साल का एक्सपीरियंस भी रिलेटेड फील्ड में आपको यहाँ पे होना चाहिए। यदि सेकंड क्लास मास्टर डिग्री है तो PhD इसमें आपको यहाँ पे जो है कंपलसरी होना चाहिए। BDS BVSc degree जो है 1 साल के एक्सपीरियंस भी यहाँ पे मान्य कर दी गई।
इसके बाद जो आपका सैलरी है 45,000 करीब करीब आपको यहाँ पे मिलेगी और 35 साल उम्र इसमें आप लोगों के लिए रखी गई। इसके बाद देखिए थर्ड नंबर पर ये जो वैकेंसी है ये रहेगी रिसर्च असिस्टेंट की और इसमें 2 पद है, एक अनरिजर्व में है, एक OBC में है। ग्रेजुएशन कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई करें, ग्रेजुएशन जो है साइंस में होने चाहिए और 3 इयर्स वर्क एक्सपीरियंस इसी फील्ड में मांगा गया और मास्टर डिग्री है इसी फील्ड में तो भी बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। 31,000 रुपये आपको सैलरी मिलने वाली है, 30 साल उम्र इसमें आपकी रखी गई। इसके बाद देखिए फोर्थ नंबर पे लिखा है टेक्नीशियन ग्रेड 3। तो देखिए इसमें करीब करीब सभी कैटेगरीज को मिला के 10 पदों को इसमें यहाँ पे शामिल यहाँ पे कर लिया गया और 12th class पास हो साइंस सब्जेक्ट में और डिप्लोमा यदि है आपके पास है MLT में बिल्कुल अप्लाई करें। PMW है या फिर रेडियोलॉजी, रेडियोग्राफी और रिलेटेड सब्जेक्ट्स में आपके पास 1 year MLT plus 1 year required experience है, तो मीन्स लैब टेक्नीशियन वाले सभी कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। रेडियोलॉजी, रेडियोग्राफी ये कैंडिडेट्स भी इसमें अप्लाई करें और इसमें एक्सपीरियंस भी आप लोगों से यहाँ पे मांगा जा रहा। 18,000 रुपये सैलरी मिलेगी और 30 साल उम्र आप लोगों के लिए रखी गई। इसके बाद देखिए फिफ्थ नंबर पे जो पोस्ट है ये रहेगी हेल्थ असिस्टेंट की और इसमें करीब करीब जो है 5 पद शामिल किए गए, अनरिजर्व में 3, OBC में 1, SC में 1, हाई स्कूल आप लोगों और इसमें आप लोगों को ITI course आप लोगों से मांगा जा रहा है और इसमें दोस्तों 5 ईयर एक्सपीरियंस भी आप लोगों से आपको यहाँ पे मांगा गया। 17,000 रुपये आपको सैलरी मिलने वाली है, 28 साल उम्र इसमें आपको रखी गई। आखिर में 6th number पे जो पोस्ट है data entry operator grade 2 की है, अनरिजर्व में 1 पद इसमें शामिल किया गया। इसमें दोस्तों आपको 12th class पास होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है और A level का सर्टिफिकेट कोर्स इसमें आप लोगों से मांगा जा रहा और स्पीड टेस्ट मीन्स आपको जो है टाइपिंग भी आनी चाहिए और 18,000 रुपये आपको सैलरी मिलेगी। इसमें आपको 28 साल उम्र आप लोगों के लिए रखी गई। इसमें जो आपकी ज्वाइनिंग है आपको कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलने वाली है। ICMR के तहत जो भी नियम है और जो भी रूल्स हैं उसी के तहत आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलेगी। कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे ये अपॉइंटमेंट आपकी यहाँ पे रहने वाली है। इसमें एज में भी रिलैक्सेशन मिलेगा, तो SC ST OBC जो कैंडिडेट हैं आपको यहाँ पे आयु में छूट आपको दे दी जाएगी। और देखिए लिखा है इंटरव्यू, तो इसके लिए इंटरव्यू में आपको बुलाया जाएगा और इंटरव्यू की सारी जानकारी जो है आपको दी जाने वाली है कुछ समय में। एप्लीकेशन फीस इसमें यहाँ पे कोई भी नहीं है, फॉर्म बिल्कुल यहाँ पे फ्री है, सभी कैटेगरी के कैंडिडेट इसमें बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। और अब बात करते हैं आपको अप्लाई किस तरीके से करना है, लास्ट डेट कहाँ क्या रहेगी। तो देखिए सबसे नीचे जो 4th number का पेज है इसमें आप लोगों को ये पूरा एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट आपको दे दिया गया। सारी जानकारी इसमें आप लोगों को अपने यहाँ पे फिल करनी होगी और इस एप्लीकेशन फॉर्म को और जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको भेज देनी है। तो यहाँ पे मैं आपको जानकारी दे देता हूँ, लिखा हुआ है।
लिखा है the candidate should bring all the original certificates in support of his age proof, educational proof, professional qualification, experience, two recent passport size photograph, one set of self attested photocopies of relevant documents would need to be submitted with the application form। तो एप्लीकेशन फॉर्म के साथ ये सारी जानकारी आप लोगों को जो है अपने आप पे सबमिट करनी होगी। और यहाँ पे देखिए इसकी लास्ट डेट भी आप लोग यहाँ पे देखें, लिखा है candidate should submit in person or send by post in the filled application form in the prescribed format displayed on the website on or before 8th of June 2026 5 PM। तो 8 जून 2023 ये आवेदन करने की लास्ट डेट यहाँ पे रहने वाली है। शाम के 5 बजे तक का आवेदन करने का समय आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। और जो भी आपका आवेदन है देखिए कहाँ पे भेजना है, office of the dean, Gandhi medical college, Bhopal. तो इस डेट पर, इस समय पर और इस पते पर आपका आवेदन पहुँच जाना चाहिए। तो वैकेंसी की जो भी इन्फॉर्मेशन थी इसमें मैंने आप लोगों के साथ यहाँ पे कवर की। उम्मीद करता हूँ अपडेट आप सभी को यहाँ पे मिल गया होगा। और मध्य प्रदेश MP government की ये वैकेंसी थी और ये अपडेट मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया। आप चाहें तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, आगे और भी वैकेंसी की जानकारी मिलती रहेगी। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें, हर वैकेंसी का अपडेट आगे भी पाते रहें। Thank you so much.